गुड मॉर्निंग आज हम पढ़ने वाले हैं पैरलल कॉंबिनेशन ओफ अप्लाइंसे इलेक्टिकल अप्लाइंसे इससे पहले मैंने सीरीज वाला वीडियो डाला उसको अच्छे से जाके देख लेना उसमें काफी कुछ समझने की चीजे वह अच्छे से समझने आगा तो इ है है 100 व По का बल्ब यह 50 transportation दोनों के वोटेज में डिफ्रेंस है यह कं चम्केगा यह ज्यादा चम्केगा लेकिन इन दोनों को काम करने के लिए जो वोल्टस चाहिए वो सेम है 220 अगर इनको 220व मिले गा तो यह सही से काम करेंगे बहुत ज्यादा मिलेगा तो कर भाब बहुत कम मिलेगा तो ये काम अच्छे सा नहीं करेंगे इनके चमक बहुत कम आई दी उसी को रेटिंग बोलते हैं यह वही लिखा हुआ 100 वोट 220 वोल्ड अब ऐसे यहाँ पर मैंने तीन अप्लाइंस लिए जिनकी पावर अलग अलग है और वोल्टेज तीनों का सेम है मतलब इन तीनों को काम करने के लिए सेम ौल्ट चाहिए इन तीनों को मैंने इसे बार पैलल में कनेक्क किया यह इन तीनों को लगा दिया मैंने पैयलल में पैललल कॉंबीनेशन की खाश्यत होती है कि जितनी बी चीज Kobe आप लगा होगे उन सब पे voltage सेम जाता है मतलब इसको V voltage चाहिए था V ही मिल रहा है इसको V voltage चाहिए था V ही मिल रहा है इसको V voltage चाहिए था V ही मिल रहा है तीनों को जितना voltage चाहिए था जिसको काम करने के लिए जितना पैसा चाहिए था उतना दे रहे हो तो काम अच्छा करके देगा वैसा है कुछ यहां पर है कि जब तीनों को आप parallel में लगाओगे तो circuit की overall power बढ़ेगी पहला reason तो यह है कि जितना voltage इसको चाहिए उतना मिल रहा है दूसरा reason यह है कि इन सब जो appliance है उनके अंदर कुछ न कुछ resistance होगा जब आप parallel में appliances को लगाते हो तो overall resistance decrease होता है जब resistance decrease होगा तो इस circuit में flow होने वाली current काफी बढ़ जाएगी और जब current बढ़ जाएगी तो ज़्यादा power generate होगी मैंने आपको पहले भी बोला था कि जब भी आप power के question करो सबसे पहले जो step होनी चाहिए वो यही होनी चाहिए कि आप क्या निकाल लो resistance को निकाल लो resistance निकालने के लिए जो मैं formula काम मेलूँगा वो होगा r is equal to v square by p वो भी मैं समझा चुका हूँ पिछले इंडियों में तो उसको जाके आप देख लेगा यहां पर क्या हो रहा है कि जैसे मेलको निकालना है r1 तो r1 क्या हो जाएगा r1 is equal to v square upon p1 r2 हो जाएगा v square by p2 और r3 हो जाएगा v square by p3 थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ कि यहां पर यह v square v square v square तीनों में सेम मैंने इसली नहीं लिया कि यह parallel combination में है यह v square मैंने सिर्फ इसले लिया है क्योंकि इसकी rating ही भी है अगर यहां पर voltage कुछ और दिया होता माननों v dash होता, तीनों का तो मैं यह v dash लिखता, ना की d लिखता वो अलग बात है कि आप supply भी कितना कर दे रहे हो, v ही कर रहे हो लेकिन मैं resistance इसका निकाल रहा हूँ individual, इस cell मतलब इस जो भी appliance है उसका resistance निकाला मैंने r1 इसका resistance r2, इसका resistance r3 इसको कोई फरक नहीं पड़ता, आप इसको series में लगाओ, या parallel में लगाओ इसका resistance थोड़ीना change हो जाएगा तो मैं इसको छुपा रहा हूँ यहां से इसको छुपाने के बाद भी मैं यही चीजे लिखूँँगो और सारी की सारी बहुत ध्यान से resistance निकाला मैं सीखलो आप चीज होगा, यहाँ पर निकाल तो अगर आप बोलो तो यहाँ लिख दो इसका resistance r1 है r1 is equal to v square by p इसका resistance r2 is equal to v square by p1, p2 और इसका resistance r3 हो जाएगा v square by p3 इससे मुझे कोई मतलब नहीं इस सीरीज में लगा है, पैरलल लगा है अब आया लेकिन मतलब अब क्योंकि इसको पैरलल में जो resistance होता है, उसको कैसे लिखते है इस तरीके से लिखते है 1 upon r is equal to 1 upon r1 plus 1 upon r2 plus 1 upon r3 ठीक है, r1, r1 तो ये है v square by p1, तो 1 upon r1 क्या हो जाएगा p1 upon v square plus p2 upon v square plus p3 p3 upon p2 p3 upon v square ठीक है, अब यहाँ पर क्या लिखे यहाँ पर क्या लिखेंगे कि अगर माल लो इन तीनों को मिलाके एक imaginary circuit बने जिसमें एक ही appliance लगा है उस appliance की जो power है वो है p parallel और voltage कितना मिल रहा है उसको appliance से कितना होना, v से यह रहा, v वाला मामला तो यहाँ पर भी लिख सकता हूँ उसको individual power r equals to, देखो मैं लिखे देता हूँ उनना confusion हो जाएगा तो r equals to v square by p में यहाँ पर p s आएदा parallel आएदा जब r parallel लिख रहा हूँ तो यहाँ समझ में आया वही चीज में लिख रहा हूँ r p की जगे p p v square मत्तब एक अकेला ऐसा element जो इन तीनों का मुकाबला करेगा तीनों को हटा दो यह की लगा दो combination को हो सा कर रहा है parallel इसलिए p parallel यहाँ p equivalent में लिख सकता था और उस equivalent वाले element पर उस equivalent वाले appliance पर voltage भी है तो यह सा भी लिख दिया इसको मैं हटा दूँ यहां से देख लो एक बार लिखने में दिक्कत आएगी और अगर आपको देखते रहना है तो मैं आगे बढ़ा देता हूं इसको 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 अब क्या किया मैंने v square से v square उड़ गया तो पी parallel equals to p1 plus p2 plus p3 मतलब parallel में लगाने पर power बढ़ती है power increases in parallel parallel combination लगाये जाओ power increase किये जाओ जैसे वहों पर मैंने example लिया था और इससे पहले मैंने एक बताया था identical वाला अगर identical लिए है and identical मतलब p1 equals to p2 equals to p3 equals to p है बहुत सारे चले जा रहे हैं तो लो equals to p तो यहां पर गया किया पी parallel equals to p1 plus p2 plus p3 ऐसे करता जाओ कितने टाइम एंड टाइम और क्योंकि सब सेम है तो इसका मैं हटा सकता हूं यहां से यहां से देखो वेंद से देखो लिए जीन को bond कितना हो एंड टाइंस of p2 आया कुछ सवज में पावर बढ़ता जाएगा वेसे वेसे पावर बढ़ती जाएगी सीरीज में जैसे जैसे नंबर बढ़ता जाएगा था पावर घटी गए धी यहां पर जितने ज्यादा आप पार बढ़ जाएगी से मिटागी में बता रहाँ तीनों अइडेंटिकल बल्ब है होगे तो क्या करेंगे and times of P कर देंगे यहां पर P कितना है पी है आप पर 10 n कितना है 3 तो पी पेलल कितना आगया 30 वाट अकेले से कितना जाना आगया काफी जाना आ गया अगर आप बोलो कि नहीं अलग अलग ले लेते हैं तो भी रह सकते हैं ते 10, 20, 30 का ले लो उन सब को फिल से एड़ करते हो तो 30 प्लस 20, 50 प्लस 10, 60 मतलब सीधा सीधा एड होता चला जा रहा है उसका रीजन मैं आपको बता चुका हूँ आपको यह वीडियो समझ में आएगा बलब वाले कोशन भी आने वाले हैं और भी बहुत सारे टाइप वाले कोशन में कराता रहूंगा तो मेक शूरी सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबा ले थैंक्स वर बोचिंग